प्रेक खतम हुआ और आज हम ऑप्षिन खतम करने वाले हैं चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए तो सर बचा क्या हुआ बचे हुए कोश्चन कर लेते हैं और एक थियोरी है थोड़ा सा खतम टूटल मिलाखर कितने पार्ट थे तीन पर्ष्ट, सेकेंड और थर्ड तो अभी थर्ड पार्ट चल रहा है और फूर्थ कोई पार्ट नहीं अप्सें ग्रिक्स क्या होता बस यह समझाना बागी और कुछ नहीं एक बार डिसक्स कर लें क्या यस तो पहले कोश्चन नमबर ट्विंटी नाइन उठा रहा है याद हाला कि करना तो पढ़ेगा भाई एंस्ट्यूट में है तो हर चैप्टर में एक आद दो कोश्चन ऐसे मिल जाएगे जिनने हमें थोड़ा सा एक्स्रा दिमाख चला कर याद करना पढ़ेगा यह कोश्चन उसमें से के कोश्चन नमबर ट्वंटी नाइं पढ़ें यस मार्केट प्राइज दिए है 55 ठीक है के प्रीमियम कॉल का प्रीमियम दिए हैEक यह कोई औपर strategy का question नहीं है actually, यह question ही अजीब सा, तो जो option strategy अगर अभी आपके मन में चल रहा तो उसको एक मिनट के लिए cite कीची, यह question option strategy का नहीं है, कुछ और question है, बस आपको ध्यान से समझने, calculate the expiration date, मतलब maturity date को आप बताइए cash flow, आप बताइए investment value, आप बताईए net profit तीन चीज पुछा है cash flow investment value और net profit आपको इस में से मालूम है कौन से चीज आती है सर नेट profit मतलब profit loss रहा हाँ सर वो तो हम calculate करेंगे और सर प्राइस क्या होगा बोले प्राइस तो बाद में बताइए पहले हम है कौन हमने call खरीदा है कि हमने call right किया है कि put right किया है अखर हमने किया किया है वो उसने यहां बताया मान लो कि आपने एक call option buy किया होता तो ये क्या होता ये क्या होता ये क्या होता अगर आपने एक call option right किया होता तो ये क्या होता ये क्या होता ये क्या होता ठीक है और फिर put-buy किया होता हुँ यह put-right किया होता अगर market price पचास होता 55 होता 60 होता यह number है और यह question practice manual में है practice manual कोन साथ anymore क्रेक्टिस समस्छा है old sliments ला करना है छोड़ोगे नहीं इंधे cash flow क्या है cash flow में घिसक्रुष करते सबसे पहले हम क्या करेंगे calculation of cash flow पहले लिख तो लेते हैं टेबल बना लेते है price एक, दो, तीन, ऐसे आज़े है price ऐसे लिख देंगे और यहाँ ठीक सब करके देखते हैं point of all calculation of cash flow calculation of market price कितना है एक, दो, तीन, चार, पाच, पाच एक, दो प्राइस कितना कितना दिया है 50, 55, 60, 65 अगर आपने किया है क्या किया है अगर आपने किया by one call यहाँ, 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 यहा नहीं करना कैश्च्टू घृ क्या है नेट पेज़ ग्रॉस पेउप है कि नहीं न वहीं वैसे तो मेरे हिसाब से ग्रॉस पेउप ही कैश्टू है और मेरा हिसाब नहीं डॉन करने का MP5 क्या हुआ थसर कॉंसा वाला मिनिंग भुक वाला right to buy हम share खरी देंगे किस से खरी देंगे? stock action से कब खरी देंगे? जब share का price 60 रुपे से उपर चला जाएगा और 60 रुपे से कब हुआ तो हम stock action से share नहीं खरी देंगे collapse जाएगा यह होता है ठीक है तो बोलो अगर share का price 50 हुआ तो हम नहीं खरी देंगे book का meaning यहाँ book का meaning चलेगा आप समझने की कोशिस करो sir 55 हुआ तो नहीं खरी देंगे मैं बात आज की नहीं करूँ आज तो premium दे ना उसको छोड़ो maturity को cash flow किया होगा premium की बात छोड़ो maturity को cash flow किया होगा तो sir 50 रुपे है तो नहीं खरी देंगे 55 है तो भी नहीं खरी देंगे 60 है तो भी नहीं खरी देंगे लेकिन 65 है तो क्या हमें share खरीदना पड़ेगा हाँ हमारे जेब से कितना जाएगा sir हमारे जेब से जाएगा 60 रुपे क्योंकि सामने वाले से पैसा दिया खरीदा उसको मार्केट में भी तो बेचोगे वो क्यो बूल रहा हो cash inflow भी तो है अगर cash inflow भी है 65 रुपे cash inflow तो ultimate भी तो 5 रुपे का cash inflow है ना gross pay off हाँ मैं cash flow का मतलब gross pay off ही मानता लेकिन यहां IC AI ने one side लिया है बुले आप उने खरीदने की बात कर रहा है और right सब्सक्राइबा जो हमाने खरीदा है stock action से बस वही które वाला cash flow बताःए है कोईवालण cash flow चैक्राइब किया है तो खुछ कर सकते हैं यहां यहां खरीदेंगे, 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 य पैसा कितना आएगा, तो सर यह तो सिंपल हो गया, यहां कुछ नहीं आएगा, यहां कुछ नहीं आएगा, क्योंकि सामने वाला खरीदने ही नहीं आएगा, यहां आएगा, और वो मुस्स को पैसे देगा, वो मुस्से शियर ले जाएगा, तो सर यहां हमारे पार साथ टुप हम बैच देंगे कितने का बेच देंगे ग। सेर 9500 करन। तो बेच को ना जंके तो नहीं भी नहीं भी नहीं रह दो बेच हों किया करेंगे। तो 55 हुआ तो भी हम 60 में बेचेंगे और 60 हुआ तो नहीं बेचेंगे पैसट में भी नहीं बेचेंगे 70 तो 60-60 इस तरह पाएगा पुट आप्शन में अगर आपने क्या किया है बाइ किया पुट का 60-60-0-0-0 अच्छा नहीं लग रहा है और कुछ कर नहीं सकते नहीं रहे से करना पड़ा है और सब किया राइट वन पुट राइट वन पुट का मतलब समझना पड़ेगा रहा है सामने वाला बेचे मतलब में खरीदूंगा में खरीदूंगा कब जब सामने वाला बेचे मतलब हमारे जेव से जाएगा साथ काम खत्म ठीक है फटा फट से बना लो गुतनी हो गया चले आगे अब मैं क्या निकानने की कोशिश करूँ यह बना लिया है जल्दी जल्दी बना लोगा नहीं बनाया हो ठीक है सर बना लिया अब पॉइंट नमबर टू क्या मांगा है पॉइंट नमबर टू में इन्वेस्टमेंट वैल्यू मांगा है तो यही वाला रफ कर देता हूँ तो क्यलकुलेश्यों पॉइंट नमबर टू हो है इन्वेस्टमेंट वैल्यू ठीक है इन्वेस्टमेंट वैल्यू क्या है इन्वेस्टमेंट वैल्यू अगर देखा जाए उपना ध्यान से उन्होंने क्या समझाने की कोशिश किया मैं इन्वेस्टमेंट वैल्यू का मिनिंग बताने की कोशिश करूँ ठीक है सर बताओ हम इस सुनना चाहते हैं Investment value कब की चाहिए, सर, investment value भी चाहिए, expiration date की, investment value का मतलब क्या, सर, इसे हम value of option बोल सकते हैं, yes, value of option, ठीक है, और समझने की कोशिश करते, मालो मैंने call option buy किया call option का exercise price कितना सर 60 रुप है start से उपर जाएगा तो exercise क्या यहाँ मेरे मेरे पास receipt है मालो मेरे पास receipt है किस चीज का option रखा हूँ मेरे पास option का receipt इसकी value है भी के नहीं मैंने जो investment कर रखा मैंने जो call option खरीद के रखा इसकी कुछ value है भी कि नहीं बस मुझे ये पता करना है एक्सपाइरेशन डेट को maturity rate को मैं पता कर ओँ पचास हुआ तो इसकी कोई value नहीं है zero अगर 55 हुआ तो 0, 60 हुआ तो 0, 65 हुआ तो अब मुझे फायदा हो सकता है अब इसकी value है और कितनी value इसकी 5 अगर 70 हुआ तो अब इसकी value कितनी है 10 इस इस investment value पर सुद्ध इंदी में बोल सकते investment value investment value का मतलब हो गया gross pay off यहां के लिए हालाकि ऐसा होता नहीं सिर्फ इसी question के लिए investment value मतलब gross pay off अच्छा सर ऐसे याद कर ले न gross pay off तो gross pay off तो सरम को निकालना आता है मैं जानता हूँ अच्छी से आता है करके अरे चलो call option कितना 60 से उपर exercise गाल एक्सराइज 0 0 0 5 और दस और अगर आपने right की है तो यहां सामने वारा एक्सराइज नहीं करेगा यहां exercise करेगा तो मुझे 10500 और यहां में इसके लिए कितना हो जाएगा 10500 कितना है ठीक है तो मैंने कहा था यह कोश्चन थोड़ा सा अभी एक पॉइंट बाकि प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट और लॉस आप निकाल लेते हो पर फिर भी मैं निकालने यह लिख लिया है क्या जल्दे ज़्यादे लिखू हां जी हो गया अब पॉइंट नमबर थ्री लिख हो गया है कैलकुलेशन आफ क्या बोला है नेट प्रॉफिट फिर से टेबल बना लीजिए वैसे चलो सोचते हैं पहले कॉल आप्शन का सोचते हैं सर सिक्स्टी से उपर एक्सरसाइज होगा प्रीमियम यहीं लिख लेता हूं भाई और सर कॉल आप्शन का प्रीमियम जो है वो है नौ रुप है खाल वालड रेट प्रीमियम पहले जीरो नहीं जीरो नहीं नहीं करूगए एक्सराइज काल ओप्शन क्ये हो जाएगा लैप्स लैप्स हो जाएगा प्रीमियम तो गया तो समझ में आगे ना माइनस नाइन minus 9 minus 9 यह exercise 5 का फाइदा पर 5 minus 9 4 का लॉस और सर यहां 10 minus 9, एक का प्रॉफिट ठीक है सर अगर आपने राइट किया तो आपको premium का फाइदा है, सामने वाल exercise नहीं कहरे तो premium का फाइदा है और आपने चार रुपे का फाइदा और यहां एक रुपे का लॉस ultimately वही होग और सर पुट होता तो 60 से कम exercise premium कितना है पुट का, तो पुट का premium है एक रुप है पुट का premium है एक रुप है पुट किया है, कम होने पर exercise तो 10, 60 में से 50 गया है कितना 60 में से 50 गया 10 का, 10 में से गया 9 फाइट क और यहाँ एक रुपे का पूपे का जोस्ट पूपे एक पूजटी होगा, राइट किया सामने वाला का फाइदा मतलब हमारा लॉस और अगर शुन पहुत था यह क्ल परिख सिर्ट था इस एमें टैट मुझे करवाना पड़ carried last class में option की last class है, तो और कोई option था नहीं है, ठीक है, ठीक है सर, चले जी, आगे चले क्या, त्यार हो, चले थे सर, ऐसा ही और भी question है, कि ambiguous question आप बोल रहें, अब ऐसा कोई question है, ये question थोड़ा सा दर्द वाला था, दर्द, चलो जी, question number 30, fresh, bakery limited वाला question, और ये question option strategy का है, कोई शक् ही है, और इस type का question हमने बड़े सारे की है, तो सर, ये question क्या देने वाले है, होवक, या ये question है, समद बोलना कि सर, हमसे हुआ नहीं करके, प्राइस कितना हो जाए, सब तो वह लिखा है, अगर प्राइस 52 हो जाए, तो अगर प्राइस 50 हो जाए, ये तो इस ट्राइक प्राइस है, और lot साइस कितना दिया है, 50, वो बोल रहा कि अगर प्राइस 53 हो जाए, तो आगे और होगा मतलब, अगर प्राइस 46 हो जाए, तो तो किया हुआ है तो दिक्कत नहीं हो कि इसमें कोश्चन नमबर 31 लास्ट कोश्चन है हमारा ओप्सन का ओप्सन खताम प्रोड़ा थियोरी डिस्कुस करना वह हो जाएगा तो यह कोश्चन कहां से उठाया है आपने तो सुनों बच्चों सुनों यह आपके कोश्चन नहीं है मुझे अच्छा लगा तो मैंने उठा लिया कि यार चलो कुछ मिल जाएगा कोश्चन को सीखने को मिल जाएगा एक एक स्ट्राइटिजी एडॉप्ट करने के लिए बुला है तो वह क्या बोला है बस पढ़ लेते ज्यादा मुश्किल कोश्चन है नहीं है नहीं है राम होल्डिंग शेयर अभी एक हजार का भिक्रा है राम ने उसको होल्ड करके रखा और राम को क्या उमीद है क्यों अच्छी बात है यह बता रहा है पर उसको ऐसा लग रहा है कि जो प्राइज है वो और गिर जाएगा जो एक्सपेक्टेड लेवल प्रॉपिट है तो भी एनाउंस आक्टर वन मत बताओ क्योंकि कंपनी ने रिलायंस ने प्रॉपिट कम कमाया है उससे ऐसा लग रहा और व प्राइज एक हजार तीस अलग अलग इस्ट्राइक प्राइज है ऑप्शन भी कॉल और पुट है और प्रीमियम दिया हुआ राम इंट्रेस्टेड है सेलिंग ही स्टॉक राम कहता भाई स्टॉक ही बेज देता हूं ना टेंशन खतम क्या प्राइज गिरने वाला है तो यार अभी हजार का बिग चाहेगा ना तो और क्या चाहिए और कितना गिरेगा उसको ऐसा लगता कि वह पाच पर्शन से करोना है एक हजार माइनस पाच पर्शन बोले 950 रुपए से नीचे नहीं होना चाहिए भगवान पर उससे ऐसा लगरा 950 से नीचे भी हो सकता है पता नहीं क्या हो सकता है इसलिए उसने कहा कि मैं शेयर ही बेज देता हूं क्योंकि मुझे कुछ इस्ट्राइजी समझे बन तो सुनो भच्चो सुनो बात ऐसी है सुनना दिहां से आखरी कोशन है सुनोगे कि 925 बात का डर कहीं शेयर कम नहीं हो जाए हैजिंग का मतलब है जिस बात का डर उसी में शर्त लगाते है वह चीज खरिद लेते हैं एक option होता है किस बात का डर है कहीं price कम नहुजाए तो चलो एक काम करते है पुट option हम हम खरीद लेते हैं पुट option खरीद लेते और कौन सा वाला 950 वाला 950 यह दिख रहा है कि 950 से कम जाएगा तो हम put option exercise करेंगे हमको 8 रुपय premium देना पड़ेगा अब अगर शियर का प्राइस कम भी हो जाता है 800 में वेचना पड़ेगा ठीक है कोई दिक्कत ने 800 भी पर पुट भी तो एक्ससाइस कर लेंगे और पुट से हमको उतनी का फायदा हो जाएगा मतलब आपका किसी भी हालत में शियर 950 से कम का भीकेगा नहीं या दूसरी मिनिंग समझ लो पुट उप्शन का मतलब क्या हो तो राइट टू सेल मतलब सर जो शियर मैंने होल्ड कर रखा है उसको मैं किसी भी हालत में 950 का बेच ही दूँगा यह है हैजिंग स्ट्राइटिजी और अगर सर बढ़ गया तो पंद्रास हो गया तो पंद्रास होगा बेच हूँगा 950 लेप्स उसकी वज़े से फायदा क्या होगा फायदा यह होगा कि 950 से कम मेरा शियर भीकेगा नहीं किसी भी हालत में हां हाला कि इस हैजिंग के कोश् मेरा बश्या बाष्च थै लिए in order to h, we buy one put option at exercise price rupees is 950 and paid premium rupees now 8 suppose price on maturity rupees 800 मन से बोला है आप कुछ भी लिख सकते थे एक 950 से कम price लिखो एक 950 से ज़्यादा लिख दे ना कुछ है ने तो भाई जो share आपने old करके रखा उसको बेज दोगे celsius rupees 800 put exercise put exercise होगा तो 950 minus 800 तो कितना 150 तो बोलो कि आपको किसी भी हालत में 950 मिलेगा या उससे कम मिलेगा कि उससे कम ने मिलेगा और सपोज price on maturity बारस नो अगर शेयर का price कितना हो जाए बारस हो जाए तो बीची नहींगे हम लोग कितने का या बारस हो जाएगा लैप्सट जीरो तो आपको कितना पे याउफ मिलेगा कम से कम तो इन एनी केश अगर प्राइस कम भी होता तो आपका शियर कितने का नौशो पच्छा का बिखेगा ही बिखेगा नो डाउट कॉश्ट और दीश ट्रेट सी रुपीस एट इत भी यूव तो बियर आट टुप्य आपको बियर करना क्यों बस मुझे अच्छा लगा तो मैंने डाल दिया आप छोड़े सकते इसको यह कोश्ट आपके कामका नहीं है आए सी यह आई का तो कोश्ट नहीं तो ऑप्शन के सारे कोश्ट हमारे खतम हो चुके हैं अगला टॉपिक करेंगे हम फ्यूचर पर ऑप्शन में पुराने जमाने में ओल्ड स्लेबस में एक थियोरी आया करता था वो थियोरी आप से डिस्क्रिश करना वैसे क्लास ओवर कर सकते हो कि सर आदा घंडा भी नहीं हुआ है आप भी क्लास ओवर करेंगा जल्दी क्लास ठीक है ठीक है सर तो बात इतनी इसी है बात सून ऊंटे ध्यान से कि और अप्शन में पुराने जमाने में एक थियोरी आता था option से future से कहीं से थियोरी आ सकता था पर एक थियोरी जो option का था वो ultimate important था new syllabus में क्या हो गया new syllabus में जितना भी थियोरी आता वो उनी तीन चार चैप्टर से आता चार चैप्टर से इससे थियोरी नहीं आता ना option से या फिर मैं का हूँ 20 नंबर का है थियोरी तो 16 नंबर वहीं से आएगा चार नंबर पता नहीं फॉरेक्स से देए कि डेरिविटी से देए पर एक थियोरी जो important है अगर आपके पास time है तो last time में कर लेना देख लेना ठीक आ सकता है अगर option से पुछेगा तो पर फिर भी अग option ग्रिक्स option ग्रिक्स सरी क्या होता है समझाता हूं option चार चीजो पे डिपेंड करता है करता है यह था थ ता करता है और रेट आफ एंप्रेस्ट एक में जब हम मास कर रहे थे ना तो हम डाइम को क्या बोलते थे टी और रेट आप इंट्रेस्ट को क्या बोलते थे आन्फ आर और स्टेंडर्ड आविशन को यह बोलते थे तो देखा जाए और एक चीज होती थी वो होती थी exercise price सवाल ये है कि call option या put option जो भी option है उसकी value कौन-कौन से factors पर depend करता है और जिन factors पर depend करता है हम उसको option gricks कहते है option gricks तो कौन-कौन सब सबसे पहले share का price की बात करते है share का price इसका मतलब जैसे-जैसे share का price बढ़ता है call option में हम भगवान से क्या प्रात्ना करते है सब भगवान से ये प्रात्ना करते है कि share का price बढ़ जाए तो जैसे-जैसे share का price बढ़ता है call option का value भी बढ़ता है और जैसे-जैसे share का price गिरता है call option का value गिरता है पर put option का बढ़ता अपोजीट होता, put option में भाव देखते हैं, तो कही न कहीं share की price, हम जब भी option खरीदते हैं, और इसकी value, इसकी value के लिए हम हमेसा call option खरीद रहा है, तो कहीं न कहीं हम share का भाव देखते हैं, कि या share का price क्या है, अगर share का price बढ़ेगा, या आपको क्या लग की कोशिश करते हैं, हम क्या करते हैं, यह सोचते हैं, कि share का price होने से, औप्सन का value भी change होगा, पर कितने गुना change होगा, डेल्टा, हाँ, डेल्टा याद है, हाँ सर, हाँ सर, share अगर एक रुपए से बढ़ा, तो call option 50 पैसे से बढ़ा, अगर एक रुपए से गिरा, तो call option 50 तो यह जो sensitivity निकाल रहा है, sensitivity है, sensitivity निकाल रहा है, इसी को आप बोलते हो, और क्या बोलते हो, डेल्टा, अच्छा सर, इसको क्या मैं, वैसे डेल्टा पहले भी समझा चुका हो, आपको, डेल्टा, ग्रिक लेटर में लिखा रहे था न, डेल्टा, ग्रिक लेटर है, इसलिए इसको option ग्रिक से बोलते हैं, सर, शियर का price change होने से, option के value में जो change होता है, वो कितने percentage से change होता है, कितने times में change होता है, उसको बोला जाता है, डेल्टा, मैं अभी और रीट करूँ, B.S.M. में हम assume करते थे कि कोई change नहीं होगा standard deviation वकिरम है, पर ऐसा नहीं है, एक बार बताओ, आप option खरीदते हो, तो आप क्या सोचते हो, fluctuation ज़्यादा होना चाहिए, कि कम ज़्यादा, जितना ज़्यादा fluctuation होगा, उतना हमारा फायदा, क्योंकि यार नीचे गया, तो अगर अभी volatility 5% है, deviation, standard deviation, volatility 5% है, तो हो सकता option का value 25 रुपय होगा, पर अगर volatility अगले दिन 10% हो गया, deviation change होता है, अगर deviation और change होगा, तो option का value भी बढ़ेगा, तो volatility के change होने से, option के value में जो change होता है, volatility के change होने से, volatility, volatility के change होने से, option के value में जो change होता है, उसे बोलते है, V for vega, delta vega, V for volatility, V for vega, rate of interest, rate of interest भी बड़ा काम का चीज है, rate of interest के change होने से, rate of interest चैंज होगा, 10% है, 12% हो जाएगा, तो rate of interest के change होने से, option के value में जो change होता है, उसे क्या बोलते है, rho, R for rho, rate of interest के change होने से, option के value में जो change होता है, और एक बारता जैसे जैसे टाइम हम ना प्रीमियम देते हैं मालो प्रीमियम दिये हमने 40 रुपए इसको दो पार्ट में बाटते है 30 रुपए क्या होता है intrinsic value मन से बोल रहा हूं और 10 रुपए क्या होता है time value intrinsic value time value अपने पढ़ा है यह जो 10 रुपए देते हैं हमको मालू में भी 3 मां है हमारे आज थोड़ी ने exercise कर रहा है 3 मां है तो वो इस 3 महने का 10 रुपए देते हैं extra कि 3 मां मैं कहीं भी exercise करेंगे पर जैसे जैसे time बीठते जाएगा जैसे जैसे time बीठते जाएगा तो ये धीरे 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 ये time value खतम होते जाएगा और ये 0 हो जाएगा तो time के change होने से option की value में जो change होता है उसे क्या बदलते है ताट इससे बदलते है theta अच्छा सर ठीक है तो क्या क्या मैंने पढ़ा ये सब पढ़ना delta है delta बहुत ठीक है मैं इसको ना summarize कर रहा हूँ actually इसलिए तो क्या आपको बाते समझ में आगी मैंने क्या क्या बात बुला delta उसके बाद vega volatility rho और एक क्या theta अच्छा एक बात और सुनो बड़ी important बात है मैं आपको बता रहा हूँ अच्छा मैं आगे discuss करूं महां समझ में जाएगा पहले पढ़ लेते अभी मैंने आपको कितने फैक्टर बता है टोटल मिलाकर पाच फैक्टर उसमें से एक दो तीन चार चार फैक्टर बता अब भी भी एक फैक्टर बाकि है जिसका नम होता गामा वह गामा भी आपको समझाना है तो अब भी आपको क्या समझ में है delta समझ में आगे है vega theta और rho समझ में आगे है एक बाद पढ़ते तब बात समझ में आगे देका price of option depends upon the following factors strike price exercise price time volatility and rate of interest among these factors exercise price is constant ठीक है जी exercise price constant है तो उसको तो रहने ही दो remaining factor may change option price will change due to change in this factor we wish to carry out sensitivity analysis sensitivity analysis मतलब क्या हुआ rate of change in option option के rate में change होता option price में जो change with respect to each factor keeping other factor constant इसका मतलब एक समय पर एक ही factor change बाकी factor मान लेंगे assume कर लेंगे कि constant रहेगा करके this rate of change have been assigned in Greek letter इसलिए हम इसको option ग्रिक से बहुते है ठीक है it means हमारे लिए exercise price का कोई यूज नहीं है वह कोई factor नहीं माना जाए सर एक बार बता एक्सराइस प्राइज जादा रहेगा तो प्रीमियम जाए वह वह तो बिगनिंग की में बात कर रहा हुआ जब आप option खरीद रहा वह एक बार खरीद लिया उसके बाद आपका काम ख़तम होता है फिर तो चैंज नहीं होगा फिर वह हमारे लिए वह फैक्टर काम का है जब आप option खरीद रहा तब का है बस पढ़ते हैं डेल्टा डेल्टा मिन्स रेट आप चेंज न ऑप्शन प्राइस विध रिस्पेक्ट तो इस्टॉक प्राइस इस्टॉक प्राइस के चैंज होने से ठीक है मतलब प्राइस के बढ़ने से कॉल आपशन का पॉजेटिव डेल्टा होगा और पूट पय हुआत खांग कोई बाते ही ड hell ऑप Canada साकता कि ए यह वाला पॉइन्ट इंपोर्टन जो चैंज डीपली आउट अब दा मनी मतलब sir मतलब काल शन था चैंज है एक्सरसाइजx है 100 एक्सरसाइस प्राइस है 100 और मान लो आज मार्केट प्राइस है 80 और प्रीमियम हमसे मांगा गया है 15 रुपाय क्या कॉल ऑप्सन आउट अब दमनी है यस और जबरदस्त आउट अब दमनी है अगर ये बढ़ गया 80 से ब्यास्ती भी हो गया तो प्रीमियम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा मतलब से प्राइस के चैंज होने से कॉल ऑप्सन के वैल्यू में कोई चैंज नहीं होगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा आउट अब दमनी है कोई भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेट नहीं होगा जितना दिया फ्रीमियम ठीक है जब बढ़ेगा बहुत ज़्यादा बढ़ेगा तब सुचा जाएगा ठीक है वह लिखा है इप कॉल ऑप्सन इस डीपली आउट ऑप दमनी डें डेल्टा कॉल क्लोजर टू जीरो लगभग जीरो है मतलब चैंज हो गई नहीं लेकिन अगर से प्रीमियम कितना मांगा गया 82 रुपए मन से बोला 82 अब होता क्या है यह अगर दो रुपए से बढ़ेगा तो यह भी दो रुपए से बढ़ता है क्योंकि यह लगभग यह बहुत ज़्यादा गैप हो गया ना एक्चुली खैत इतना बहुत ज़्यादा लीटेल समझ मे हो दे अभी कॉल अप्स डेल्टा का मिनिंग अगर आप थोड़ा वहत भी लिख देते हो तो चल जाएगा ठीक है यह लैंग्वेज कहां की है यह लैंग्वेज आपके इस्टडी में दिया हुआ है चलो आगे बढ़े सब्स डेल्टाप कॉल पॉइंट पॉइंट पॉइं इट मिन्स प्राइज और श्टोक गॉजब बाइज रुबान रुपीस तेरका प्राइज एक रूपे से बढ़ेगा तो कॉल अप्शन का वैल्यू चालिस पैसे से बढ़ेगा पर पुट अप्शन का जो प्राइज है वो साट पैसे से कम हो जाएगा यह मैंने आपको मता ह डेल्टा का तो मिनिंग यह होता है बाइनोमियल में भी डेल्टा पढ़ा था बाइनोमियल याद करो मैं कहता था दोनों तरप का बराबर है आग चाहो तो आप एक कॉल अप्शन खरीद लो चाहे तो आप पॉइंट फॉर सियर खरीद लो दोनों का पेउप देखो के तो यह बराबर आगा ही मैंने डिटेल में समझाया था ओप्सन हैंजिंग में कुछ पढ़ाया था ना रैप्लिकेटिंग पॉर्टफोलिय अप्रूच उसमें उसमें जाकर देखने ना ठीक है पुट इस एक्यूएलेंट टू पॉइंट सिक्स शॉर्ट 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 श तो अगर कहता हूं कि पुट का डेल्टा पॉइंट सिक्स इसका मैं चरहतों पॉईंट सिक्स शॉर्ट कर करेंगई इक ही बात जो बीएसम में डेल्टा का मतलब क्या होता है एंडीवन जो एंडीवन निकाल रहे थे ना उसी को डेल्टा कहते है बीएसम में और हैज रेश्यो हैज रेश्यो तो आपको बताया था कि आप चाहू तो आपको मैंने हैज करना से कहा था ना आपने सी राइट किया है कॉल उपसंन राइट किया है राइट वन कॉल उसको हैज करने के लिए क्या है राइट कॉल कॉल राइट किय तो लॉसक्राजर प्रैस बढ़ेए और जिस बात का इडरachten क वह disciplines चैर क्या सबकर खरीद लो और कितना शेर खरीद लो पॉइंट पॉर्ट वे मैंने लिख राइट कॉल एंड बाय पॉइंट से ये भी मैंने करवाय हों कही न कहीं है जर इसर हमको याद आ रहा है कहां करवाया था रिस्क-फ्री पोटफुलियो करके पूछ है उसमें करवाया हूं थेक है में बेसिक बात यह है कि अगर डेल्टा के विशे में थियूरी आए तो क्या दो-चार लाइन लिख पाओगे? हाँ, इतना टेखनिकल लेंग्विज नहीं भी लिख पाओगे, तो भी चलेगा, चार लाइन भी लिखोगे? पर डेल्टा के विसे में नहीं पूचेगा, पूचेगा, उपसन ग्रिक्स, चार नंबर का आएगा भाई, उपसन ग्रिक्स, तो दो-दो लाइन हर एक की विशे में लिख देना, ठीक? इसके विशे में बढ़ा है था डेल्टा, गामा क्या है सर्थ, गामा, गामा सुनना, exercise price अभी है 500 इस टाक का price है पास्सोदा अभी exercise इंदमनी दिखरा है premium 12 सर यह बढ़ गया और यह हो गए पास्सोब्यस यह तो चैंज नहीं होगा यह पास्सोब्यस होगया सर तो premium में change होगा और कितना होगा 15 तो बताओं यह 10 रुपै से change हुआ यह 30-3 रुपै से change हुआ कितना percent 30 परशन देख रहा है 30 परशन थीक के इस से देख रहा हूगा ना वहाई यह 3 रुपै से 10 रुपै से 30 परशन इसका मतलब बोल सकते हो यह 0.3 भी बोल सकते हो सर 0.3 बोलो 1 रुपिया से अगर ये बढ़ता तो ये 30 पैसे से बढ़ता है अगली बार ये कितना हो गया है 530 और ये हो गया 12 और 3 15 ये हो गया 20 रुपए सर 20 रुपए हाँ जिस स्पीड से अभी स्पीड से बढ़ता ऊच्छा सर तो अभी ये कितना हो गया है और ये हो गया ये 10 से 0.5 होगया मतलब 0.3 से 0.5 हो गया share के प्राइस के बढ़ने से option के value में जो change होता उसको क्या बولते है delta share के प्राइस के बढ़ने से delta में जो change हो गया पहले delta था 0.3 अब delta 0.5 उसको बोलते है gamma कहां काम आने वाले आते हैं बेटे ट्रेडिंग में काम आते है share price के change होने से option के value में जो change हो रहा उसको क्या बोलते है delta share price change होने से delta में जो change हो रहा उसको बोलते है gamma delta does not move at same rate hence rate of change in delta with respect to rate of change in stock price is called gamma एह समझाना थीटा time मतलब time के बीतने से option का value क्या हो जाता है काम उसको क्या बोलते है theta पढ़ लोगे vega sensitivity जादा होगा तो option का value चाहे call or चाहे put option का value क्या होगा जादा उसको क्या बोलते है sensitivity मतलब volatility मतलब vega ठीक है sir पढ़ लेंगे और last में row row का मतलब rate of interest rate of interest के change होने से option की value में जो change होता उसको क्या बलते है row और rate of interest बढ़ा call option क्या होता है sir share खरीदेंगे तो पैसा जाएगा उसकी अपक्षा call option खरीद लेते है अगर rate of interest बढ़ता है तो share में जादा पैसा फिर तो और भी पैसा block होता है तो इसकी अपक्षा बढ़िए call option ही ठीक है call option का value बढ़ जाता है ठीक है खर बहुत ज़्यादा research ये line ना भी लिखो तो भी फर्क नहीं पढ़ता उपर वाली line लिफ लोगे बात खता मैं बहुत ज़्यादा time नहीं लगाना चाहता है ठीक है ठीक है तो option खतम हुआ सर क्लास अभी और continue हो सकती future आप स्टार्ट कर सकते हो पर मैं अभी future स्टार्ट कर रहा हूं अच्छा नहीं लगता है बीच में से तो अब हम पढ़ने जा रहा है future बाकी revision पक्का करोगे option एक बात है मुझे बच्चों के phone आते है कि सर derivative तो हम भूल गया फिर से मतलब जब पढ़ते तब अच्छा लगता है एक बाद पढ़के हो गया और एक मैने बाद किताब उठाते तो भूल जाते भई और derivative आपको हर 15 दिन में revision करना पड़ेगा भूल जाओगे मैं फिर से बोल नहीं भूल जाओगे अभी derivative ऐसे भी खताम नहीं हो इनका revision करना ही पड़ेगा ठीक है जी थैंक्यू सो मच बाइबाए फिर अगली क्लास में मिल रहा है future करने वाले homework ध्यान से करोगे प्रिक करची थैंक्यू सो